हे गाइस, देखो आज के डेट में stock market में निफ्टी में आपको क्या देखने को मिल सकता है। आज के डेट में भी आपको थोड़ा बहुत लाल रंग का सामना करना पड़ सकता है। लाल रंग का सामना इस वजह से करना पड़ सकता है क्योंकि अगर आप देखते हो यूएस में तो वहाँ भी इन्फ्लेशन बढ़ने के कारण यस्टरडे लास्ट वर्किंग डे में गिरावट देखने को मिला। जब बाजार ओपन हुआ था, ध्यान से देखिएगा, जब बाजार ओपन हुआ था तो बाजार लगभग वन या 1.5% अप में था, देख सकते हो वन या 1.5% अप में था कुछ घंटों के लिए हम बोल सकते हैं। उसके बाद बाजार फिर देख सकते हो किस कदर टूटा, जो 300 पॉइंट से भी ज़्यादा टूटा है। तो यहाँ पर भी आपको उसी तरीके से कुछ ना कुछ निफ्टी में आपको प्रॉब्लम देखने को मिल जाएगा, क्योंकि एस जी एक्स निफ्टी में भी काफ़ी ज़्यादा अप एंड डाउन देखने को मिल रहा है। एस जी एक्स निफ्टी भी 100 पॉइंट डाउन है, 100 पॉइंट याद रखो यहाँ पर। अब चारों तरफ से देखो इन्फ्लेशन का आंकड़ा आता जा रहा, आता जा रहा है। यस्टरडे लास्ट वर्किंग डे में मैं आपको बता दूँ 4000 करोड़ से भी ज़्यादा पैसा बाजार से निकाल लिया गया है और फॉरेन वालों ने माल बेचा है। मतलब 2 लाख करोड़ का तो उन्होंने पूरा पैसा बेच के निकाल लिया है, लेकिन अब ये 2.5 लाख करोड़ के आंकड़े के सामने पहुंचने वाले हैं। देखो इतना तो वो खुद ही बेच के निकाल रहे हैं, ऊपर से कंपनियों का जो मार्केट कैप गिर रहा है उधर से भी उनको नुकसान हो रहा है। भाई चारों तरफ से बाजार में मैं आपको बोलूँगा जो पैसा था वो बहुत कम हो रहा है। तो लिक्विडिटी के कारण मतलब कि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा प-, अ, मैं आपको बोलूँगा क्रिटिकल सिचुएशन क्रिएट हो रहा है और मार्केट में और ज़्यादा ज़्यादा गिरावट हो रहा है। और आज के डेट में ठीक आपको निफ्टी की अगर हम बात कर लेते हैं तो आपको 16,000 के बाजू में दिखेगा, मतलब यहाँ पर भी आज आपको 16,000 के बाजू में आपको देखने को मिल जाएगा। थोड़ा ऊपर या थोड़ा नीचे रह सकता है। देखो कुछ पॉइंट से मतलब 30 40 या 50 पॉइंट के लिए मैं आपको बोल रहा हूँ, उतना ये मत सोचिएगा कि इतना नहीं हुआ, लेकिन हाँ थोड़ा बहुत आज के डेट में भी वीकनेस रहेगा। यस्टरडे और एक पॉइंट, यस्टरडे बहुत सारे कंपनियों के क्वार्टर नतीजे आए हैं, बहुत सारे मतलब कंपनियों के, और सारे कंपनियों ने बाज़ार को निराश किया है, सारे कंपनियों ने बाज़ार को निराश किया है। किसी के भी रिजल्ट अच्छे नहीं आए हैं, बिल्कुल अच्छे नहीं आए हैं। और ये एक सबसे बड़ा कारण बन चुका है, सबसे बड़ा मुद्दा बन चुका है क्वार्टर रिजल्ट। भाई रिजल्ट अगर अच्छे नहीं है तो और बाज़ार गिरेगा। तो जैसे relaxo footwear, बहुत सारे बैंकिंग कंपनियों का नतीजे आए हैं वो भी बहुत ख़राब है। relaxo footwear का भी नतीजा मतलब कुछ खास नहीं है, बाज़ार को बिल्कुल पसंद नहीं है। और बाज़ार के हिसाब से स्टॉक भी देखोगे तो बहुत ज़्यादा गिरा हुआ। इसके साथ साथ टाटा मोटर के नतीजे भी बाज़ार को मतलब थोड़ा बहुत निराश करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि स-, स-, देखो ये जो चीप मैन्युफैक्चरिंग और सेमीकंडक्टर है इनका शॉर्टेज बहुत ही ज़्यादा है, बहुत ही ज़्यादा है। साथ में शॉर्टेज होने के कारण डिमांड बढ़ चुका है, जब डिमांड बढ़ जाता है तो भाई प्राइस भी बढ़ जाता है, तो और इनके जो सेमीकंडक्टर और चिप मैन्युफैक्चरिंग है ये महंगे हो चुके हैं, तो इनको और जो है हाई प्राइस में ख़रीदना पड़ेगा।
अब लोगों को इनका क्या हुआ कि इनके रॉ मटेरियल में क्या हुआ, प्राइस इंक्रीज हुआ, इनके फिनिश गुड में नहीं। अगर किसी कंपनी का फिनिश्ड गुड में प्राइस इंक्रीज होता है तो कंपनियों को फ़ायदा होता है और उस कंपनी के शेयर का प्राइस ऊपर जाता है। लेकिन कंपनी का रॉ मटेरियल में अगर प्राइस इंक्रीज होता है तो वो कंपनियों के लिए बहुत बुरी खबर होती है, एकदम अपोजिट, एकदम अपोजिट। तो इस वजह से टाटा मोटर जैसी कंपनी जो है निराश करते हुए नजर आएगी और लाल कलर आपको देखने को मिल जाएगा। हालांकि अगर देखोगे तो 400 का लेवल इसने तोड़ दिया है और 400 का लेवल तोड़ने के बाद 390 के बाजू में आ चुका है, तो थोड़ा बहुत और वीकनेस देखने को मिल सकता है इसमें। तो अगर कुछ अच्छी खबर आने से हो सकता है कि शाम तक बाजार रिकवर भी हो जाए, मे बी, मतलब कुछ भी हो सकता है। अगर बाजार गिरा धम से तो हो सकता है रिकवर भी हो जाए शाम तक, ये भी होता है। इतना ज़्यादा वॉलेटिलिटी है, इतना ज़्यादा वॉलेटिलिटी है जिसमें बोलना मुश्किल है कि कहाँ क्या, मतलब कि आप जो ने जो स्टॉक खरीद रखा है उसमें क्या करना चाहिए, क्योंकि नतीजे भी अच्छे नहीं आ रहे करके। और अगर आप stock market में नए हो तो एक चीज़ और मैं आपको बता दूं कि भाई डॉलर भी आसमान छूता जा रहा, डॉलर, और इसके नीचे जो रुपया है भाई उसको भी तकलीफ हो रही है, इसके कारण भी बाजार बहुत ज़्यादा गिरता जा रहा है। डॉलर भी 77 पहुंच गया, सेवन सेवन, तो वो भी एक बहुत बड़ी चीज़ हो गई। और अगर आप stock market में नहीं तो अपना डीमेट अकाउंट इंजन में ओपन कर सकते हो, जहां पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में।